हेलो दोस्तों, welcome back to GK daily channel. आज हम महत्वपूर्ण वैज्ञानिक उपकरण एवं उनके उपयोग पार्ट वन में एक से पचास और पार्ट टू में इक्यावन से सौ उपकरण के बारे में बात करेंगे। आप SSC, bank, railway, NTPC, NDA, CDS और विभिन्न कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाले हैं, क्योंकि सभी एग्जाम में एक और दो क्वेश्चन पूछा जाता है। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। गाइस, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारे नए वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। Let's start the video. पहला उपकरण है अल्टीमीटर। यह ऊंचाई को मापता है और उसका उपयोग विमानों में किया जाता है। दो, अमीटर। यह विद्युत धारा को एम्पियर में मापता है। तीन, अनेमोमीटर। यह उपकरण हवा की गति को मापता है। चार, ऑडियोफोन। उसका उपयोग सुनने में समस्या होने पर किया जाता है, यानी कि श्रवण शक्ति सुधारने के लिए ऑडियोफोन को उपयोग किया जाता है। पाँच, एपिडोस्कोप। अपारदर्शी चित्रों का पर्दे पर दिखाना। सिनेमा में पर्दे पर चित्रों को दिखाने के लिए एपिडोस्कोप का उपयोग किया जाता है। छह, त्वरणमापी एक्सेलेरोमीटर। त्वरण मापने के लिए तदुपरांत कारों, मशीनों, इमारतों, प्रक्रिया नियंत्रण प्रणालियों और सुरक्षा प्रतिष्ठानों पर कंपन को मापने के लिए त्वरणमापी का उपयोग किया जाता है। सात, एस्केलेटर। चलती हुई यांत्रिक सीढ़ियाँ। आठ, एक्टिनोमीटर। सूर्य किरणों की तीव्रता मापने का यंत्र। नौ, एक्यूमुलेटर। इसका उपयोग विद्युत ऊर्जा को स्टोर करने के लिए किया जाता है।
दस, एरोमीटर। गैस का भार व घनत्व मापने के लिए एरोमीटर का उपयोग किया जाता है। ग्यारह, बाइनोक्यूलर। इसका उपयोग दूर की वस्तु को देखने के लिए किया जाता है। बारह, जायरोस्कोप। किसी वस्तु की कोणीय स्थिति यानी कि झुकाव को मापने के लिए किया जाता है। तेरह, बैरोमीटर। यह वायुमंडलीय दबाव को मापता है। चौदह, क्रेस्कोग्राफ। यह पौधों में वृद्धि को मापता है। पंद्रह, क्रोनोमीटर। ठीक समय जानने के हेतु से जहाज में लगाए जाने वाली घड़ी है। सोलह, कार्डियोग्राफ। यह हृदय की गति का मापन करने के लिए उपयोग किया जाता है। सत्रह, थियोडोलाइट। यह क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर कोणों को मापता है। अठारह, कैलिपर्स। बेलनाकार वस्तु के अंदर तथा बाहर के व्यास मापने का यंत्र। उन्नीस, कंपास। दिशा सूचक यंत्र यानी कि दिशा की जानकारी के लिए कंपास का उपयोग किया जाता है। बीस, कैलोरीमीटर। यह ऊष्मा की मात्रा को मापता है। इक्कीस, काइनेस्कोप। लाइव टेलीविज़न कार्यक्रमों का रिकॉर्ड बनाने के लिए काइनेस्कोप का उपयोग किया जाता है। बाईस, काइमोग्राफ। यह शारीरिक क्रियाकलापों यानी कि रक्तचाप और हृदय की धड़कन को चित्रवत करता है।
तेईस, कार्ब्यूरेटर। यह पेट्रोल को वायु के साथ मिश्रित करने के लिए आंतरिक दहन इंजन में उपयोग किया जाता है। चौबीस, कम्यूटेटर। विद्युत धारा की दिशा बदलने में डायनामो में प्रत्यावर्ती धारा को दृष्ट धारा में परिवर्तित करने के लिए प्रयोग किया जाता है। पच्चीस, क्रायोमीटर। ज़ीरो डिग्री सेल्सियस एवं उसके आसपास के कम तापमानों को मापने वाला तापमापी है। छब्बीस, डिप सर्किल। नति कोण का मापन। सत्ताईस, डायनेमो। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परावर्तित करते हैं। अट्ठाईस, डायनेमोमीटर। यह बल, आघूर्ण व शक्ति को मापता है। उनतीस, डेनियल सेल। परिपथ में विद्युत ऊर्जा प्रवाहित करने के हेतु। तीस, डिक्टाफोन। यह बातचीत रिकॉर्ड करके पुनः सुनाने वाला यंत्र है। इकतीस, डायलिसिस। गुर्दे खराब होने पर रक्त शोधन के हेतु पर डायलिसिस का उपयोग किया जाता है। बत्तीस, डेंसिटीमीटर। ये घनत्व मापने का यंत्र है। तैंतीस, फैदोमीटर। यह समुद्र की गहराई को मापता है। चौंतीस, गैल्वेनोमीटर। अति अल्प विद्युत धारा को मापता है। पैंतीस, गाइगर मुलर। परमाणु कण की उपस्थिति व जानकारी लेने के हेतु उपयोग किया जाता है।
छत्तीस, ग्रेविमीटर। जल में उपस्थित तेल क्षेत्रों का पता लगाने के लिए ग्रेविमीटर का उपयोग किया जाता है। सैंतीस, ग्रामोफोन। रिकॉर्ड पर उपस्थित ध्वनि को पुनः सुनाने के लिए उपयोग किया जाता है। अड़तीस, लैक्टोमीटर। यह दूध की शुद्धता का निर्धारण करता है। उनतालीस, मैनोमीटर। यह गैसों के दबाव को मापता है। चालीस, माइक्रोमीटर। अति लघु दूरियाँ मापने के लिए माइक्रोमीटर का उपयोग किया जाता है। इकतालीस, मेगाफोन। ध्वनि को दूरस्थ स्थानों पर ले जाने के लिए मेगाफोन का उपयोग किया जाता है। बयालीस, माइक्रोटोम्स। किसी वस्तु का अनुवीक्षणीय परीक्षण हेतु से छोटे भागों में विभाजित करता है। तैंतालीस, ओडोमीटर। यह पहियों वाले वाहनों द्वारा तय की गई दूरी को मापता है। चवालीस, पेरिस्कोप। यह समुद्र तल से ऊपर की वस्तु को देखने के लिए प्रयोग किया जाता है। पेरिस्कोप का उपयोग सबमरीन में भी किया जाता है। पैंतालीस, फोटोमीटर। यह उपकरण प्रकाश के स्रोत की प्रदीपन तीव्रता से तुलना करने का काम करता है। छियालीस, पायरोमीटर। यह बहुत उच्च तापमान की माप करता है। सैंतालीस, रेडियोमीटर। यह विकिरण ऊर्जा के उत्सर्जन को मापता है।
अड़तालीस, रेन गेज, उसको यूडोमीटर, प्लूवियोमीटर, ओम्ब्रोमीटर, हाइटोमीटर के नाम से भी जाना जाता है। ये वर्षा की मात्रा का मापन करता है। उनचास, रेडिएटर, यह वाहनों के इंजन को ठंडा रखने के लिए उपयोग किया जाता है। पचास, स्पीडोमीटर, यह एक वाहन की गति को मापता है। गाइस, ऐसे ही दूसरे 50 वैज्ञानिक उपकरण एवं उपयोग जानने के लिए पार्ट टू जरूर देखें, जिसकी वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। दोस्तों, अगर आपने हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें।